असलम उलेकुम students, आज का हमारा lecture है simple harmonic motion 10th class का पहला chapter जिसका नाम है simple harmonic motion and waves, उसका पहला topic आज हम पढ़ेंगे simple harmonic motion. सिंपल हार्मानिक मोशन की तरफ बढ़ने से पहले हम देख लेते हैं यह सिंपल हार्मानिक मोशन कहां से आई असल में सिंपल हार्मानिक मोशन इस टाइप इस काइंड किसकी काइंड है कि एक स्पैशल मोशन है उसकी काइंड है उस मोशन का नाम क्या है उस मोशन का नाम आप oscillatory motion भी कह सकते है oscillatory motion या vibratory motion oscillatory या vibratory motion क्या होती है अगर कोई जिसम अपनी वस्ती position के वस्ती position के आगे पीछे आगे पीछे motion करे to and fro motion या back and forth motion करे तो ऐसी motion एक special motion है जिसका नाम oscillatory motion है या उसे vibratory motion भी कहते है अब इनकी एक special kind है जिसका नाम है simple harmonic motion oscillatory motion या उसका दूसरा नाम vibratory motion जिसमें जिसम क्या करता है अपनी वस्ती position के आगे पीछे आगे पीछे और आइस्ता आइस्ता अपनी वस्ती position पे main position पर रुक जाता है उस motion की एक special kind है simple harmonic motion हम तफसिलन simple harmonic motion को discuss करेंगे simple harmonic motion की तरफ बढ़ते हैं so vibratory oscillatory motion की definition क्या है the motion of a body कैसी motion the motion of a body about its mean position mean position के कैसी motion to and fro motion about its mean position या back and forth motion of a body about its mean position is called oscillatory or vibratory motion and its kind अब इनकी kind इसकी type है इसका नाम है simple harmonic motion तो simple harmonic motion हमारा आज का topic है अब simple harmonic motion हमारे एर्दगेद हम बहुत से जिस्मों में बहुत सी bodies के अंदर देख सकते हैं बिसाल के तोर पे अगर कोई जिसम spring के साथ बांधिया जाए और spring को एक side से fix जगा से बांधिया जाए और उसे oscillate करवाया जाए तो उस जिसम की motion कैसी होगी simple harmonic motion अगर आप एक bowl लें उस bowl के एक side से ball गिराएं तो ball आइस्था आइस्था से अपनी वस्ती position के आगे पीछे आगे पीछे motion करता हूँ वस्टाप हो जाएगा इस तरह मेलों में अक्सर आपने कष्टी का सफर किया कष्टी पे बैठे होंगे वो भी अपनी वस्ती position के आगे पीछे to and fro motion करती है back and forth motion करती है that is also simple harmonic motion इसी तरह से आगे चलके simple pendulum हम पढ़ेंगे तो आएए simple harmonic motion की examples study करते हैं simple harmonic motion की three examples जो इस chapter के अंदर है उनमें one by one हमें तफसिलन उन examples को उसकी examples को खस्वसन देखना है simple harmonic motion की जो आज का हमारा topic है उसकी सबसे पहली example है motion of mass attached to a spring एक ऐसा mass जो किसके साथ बंदा हुआ है spring के साथ बंदा हुआ है और उसकी motion डिसकस करते है motion of mass attached with a spring उसकी motion देखते है आया उसकी motion वाक के ही simple harmonic motion है वाक के ही वो to and from motion है वाक के ही back and forth motion है तो सित अफसीलन हम देखेंगे इसके results calculate करेंगे derivation करेंगे और फिर result निकालेंगे के prove करेंगे के mass attached with a spring is an example of symbol harmonic motion situation यह हमारे पास हमारे पास बेटे students हमारे पास एक table है उस table के उपर हमने एक spring लिया और spring के एक किनारे को मजबूती से बांदिया और दूसरे किनारे पे हमने इसके साथ क्या attach किया हुआ है मैस एक spring जिसका एक किनारा हमने मजबूती से बांदिया वो अपनी जगा से move नहीं कर सकता यहां से fixed है और दूसरे किनारे के साथ हमने क्या attach कर दिया एक मैस attach कर दिया अब initially अगर हम इसे गोर से देखें तो यह अपनी वस्ती position पे है mean position पे है ना आगे move कर रहा है ना पीछे move कर रहा है अपनी mean position पे है जिसे हम किस से represent करते हैं O के साथ mean position को अभी इस लम्हे इस पे जो force लग रही है उस force की value कितनी है 0 अगर इस जिसम के साथ यह किया जाए कि इस body को displace करवाया जाए अपनी जगा से हटाया जाए अपनी जगा से move करवाया जाए चाहे वो right side पे चाहे वो left side पे अगर हम इस पे क्या apply करें force apply करें जिसम को पकड़ें यहां तो से right side पे ले जाए यहां उसे left side पे तो देखिए कैसी तस्वीर बनेगी अगली तस्वीर में हम देखेंगे कि अगर इस जिसम को अपनी जगा से हटाया जाए अपनी जगा से force लगा के move करवाया जाए तो spring हमें stretched होता खिचा हुआ तना हुआ बढ़ता हुआ साइस में दिखाई देगा force के नतीजे में force लगा के हमने इसे अपनी जगा से क्या करवा दिया अपनी जगा से हमने इसे dis place करवा दिया अपनी जगा से हटा दिया है right side पर हमने force लगा के अपनी position से mass तो वही है जो पहले था वही mass भी है हमने इस पर force exert की और इसे अपनी position से हटा के आगे ले गए इस जगा का नाम ओ था और इस जगा का नाम है पिटे इह है इस जगह का नाम है यह नई पोजीशन जहां पे वो मैस हमारी फोर्स एक्जर्ट करने की वज़ा से पहुंच गया। अब तीसी दफ़ा हम अगर देखें जब इसे हम रिलीज करेंगे इस मैस को छोड़ा जाएगा तो यह मैस इस मैस के पास हमने जो इनिशली इस पे फोर्स लगाई थी उसकी वज़ा से इसके अंदर रिस्टोरिंग फोर्स आगी है। क्या मतलब जब हम किसी जिसम को फोर्स लगा कि और जिसम देखिये किसके साथ बंदा हुआ है इलास्टिक बॉड़ी के साथ इसा जिसम जिसे खैंचे तो लंबा हो जाएगा दबाएं तो दब जाएगा लेकिन जैसे ही उससे फोर्स हटेगी मैट्रस मैट्रस के उपर जब हुक्स लाह यह कहता है, कि जब भी किसी जिसम को अपनी वस्ती पुजीशन से डिस्प्लेस करवाया जाए, तो उस जिसम के अंदर एक रिस्टोरिंग फोर्स आ जाती है, बदले की फोर्स आ जाती है, जो बदला लेना है, वो फोर्स क्या चाहेगी, उसे अपनी किस तरफ लेके आएगी, वस्ती पुजीशन की तरफ, जब भी हम किसी जिसम को अपनी वस्ती पुजीशन से अटाएंगे, तो एक फोर्स उसमें आ जाएगी, जो क्या करेगी, उसे अपनी वस्ती पुजीशन की तरफ लेके आना चाहे उस फोर्स की मिकदार कितनी है उस फोर्स की मिकदार किस पर डिपेंड करती है डिस्प्लेस्मेट पर जितना ज्यादा डिस्प्लेस करवाओगे जितना ज्यादा डिस्टर्ब करोगे जितना ज्यादा परेशान करोगे उतनी ताकत उतनी बदले की फोर्स उतनी बदला लेने क जो कोगी उसकी वो उतनी भढ़ती जाएगी वो नतीज़ा क्या निकलेगा वो री स्टोरिंग फो अस इसी तरह से कभी अच्छे मार्केट में हम चले जाएं या बैंक्स के अंदर चले जाएं तो एक दर्वाजा जो उनका में डोर है उसे खोलते हैं पुश करते हैं तो पु फोर्स को स्टोर करके दोबारा उस जिसंग को कहान ले या पापिस इसी तरह जब भी किसी जिसंगे फोर्स लगाई जाए चाहे वो लेफ्ट साइड पे हो उसके अंदर एक फोर्स आती है uncool जमा हो जाती है जो इस जिसंग को हमेशा किस तरफ लेके आएगी हमेशा किस तरफ लेके आएगी towards the mean position और उस force का नाम आगे चलके हम देखेंगे restoring force जैसे मुबाइल को restore करते हैं अपनी पहली हालत में लेके आना एक ऐसी force जो जिसम को अपनी पहली हालत में लाए तो उक्स ने ये कहा था कि जब भी हम किसी जि displace कर दें तो displacement की वज़ा से उसके अंदर एक force आएगी उसके अंदर एक force आजेगी जो उसे मेशा कहां लेके आएगी mean position की तरफ तो that force किस पर depend करती है जितना ज्यादा displacement उतनी ज्यादा force उसे वापिस लाने वाली पैदा हो जाएगी और मन्फी का sign यहां क्या बता रहा है opposite side अगर आप उसे right side displace करोगे तो restoring force उसे left लेके आएगी उसी दरवाजे को उसी bank के दरवाजे को pull करके देख लीजे या pull करके चोड़ेगे फिर भी वो अपनी वस्ति पोजिशन में पुश करके चोड़ेगे तब भी वस्ति पोजिशन इसी तरहां उस force का नाम जो body को disturb कर करने पर displace करने पर अपनी वस्ति अपनी पहली position अपनी असल हालत में लेकिया उस force का नाम है restoring force और restoring force की यहीं से तरीफ देख लेते हैं a force that pushes और pulls a body towards its mean position एक ऐसी force जो body को हमेशा अपनी वस्ति पोजिशन की तरफ push करे या pull करे खैंचे या दके ले उस force का नाम restoring force और उसका idea hooks ने दिया और ये खास तोर पे किन bodies के लिए है याद रहे बचो कि ये खास तोर पे है elastic bodies के लिए elastic bodies में ऐसा जाहर होता नजर आता दिखता भी है अब जब इस proportionality को खत्म किया जाए इस proportionality sign को खत्म किया जाए तो हम जानते हैं यहां constant आएगा constant है minus constant यहां पे k है और इस constant का नाम है spring constant क्योंके बात किसकी और यह spring की this k is spring constant और अगे हाँ बहें यहां से k की कीमत चाहिए हो then k will be equal to k will be equal to minus f over x k की कीमत k is spring constant k की कीमत किस पे depend करती है stiffness stiffness of the spring पे जितना ज्यादा stiff stiff कहते है सक्त बाइक के अंदर भी spring लगा होता है इसी तरह पैंसल के अंदर भी spring है कौन सा stiff है ज्यादा जो बाइक का spring है that is stiff और जो stiff ज्यादा हो उस पे force क्या लगानी पड़ती है ज्यादा पुछ क्या करना पड़ता है ज्यादा तो stiffness k की कीमत stiffness पे डिपेंड करती है जितना ज्यादा stiff ज्यादा सक्त उतनी के की वैल्यू ज्यादा और जितना नरम जितना soft उतनी के की वैल्यू काम के mcq भी आता है कि on what factor the value of k depends the value of k depends upon stiffness of the spring stiffness spring stiff है सक्त है तो k ज्यादा अगर spring soft है तो k कम that is defined by the hooks hooks ने ये बताया था कि जब भी किसी जिसम को displace करवाया जाए left और right एक force उसके अंदर आ जाएगी जो से हमेशा वापिस drag करेगी खैंचेगी towards its mean position ये था जी according to hooks अच्छा तीसरी position भी एसम ड्रॉआ कर लेते हैं पहले अगर इसी figure को हम देखें वो ही हमारे पास stable है वो ही body जब हमने थोड़ी वकत के बाद देखी तो ये spring कैसा दिखा वो ही जिसम वो ही मैश था spring क्या हो गया compress अपनी वस्ती position वस्ती position से अब भी क्या हो गया वो displace हो गया है अपनी वस्ती position से displace यह इसकी पस्ती position थी यहाँ ओ से अपनी वस्ती position O से कहां पर हमने उसे कहेंच के रखा A पर release किया O पर आया होगा O से रूख नहीं सका जिसम पर force लगे, तो समझ जाओ, उस force की वजा से body में क्या पैदा होगा, acceleration, this one is a force defined by hooks, and this force is defined by Newton, दोनों forces क्या हैं, दोनों ही forces हैं, अगर मैं F की ये कीमत, ये F की कीमत जाके equation number 1 में put कर दूँ, then क्या बनेगा, वो equation 1 क्या शकल इक्तियार कर लेगी, left side पर क्या आजेगा, F की X, मुझे यहाँ a की कीमत चाहिए, a will be equal to minus k over m into x, ज़रा इस factor को गोर से देखिए, ये factor क्या है, k was already a constant, k तो constant था, क्या इस सारी motion के दुरान mass change हुआ, क्या mass में कमी या इजाफा हुआ, क्या mass की value भड़ी या कम हुई, no, पूरी motion के दुरान हमने देखा, mass तो change नहीं हुआ mass यहाँ भी वोई, यहाँ भी वोई, यहाँ भी वोई, इसका मतलब mass in case of simple harmonic motion also remains constant, constant है, ये भी constant, ये भी constant, और जब किसी constant को खतम किया जाए, तो दुबारा से हम उसकी जगा पर proportionality minus अपनी जगा पर, x अपनी जगा पर आ जाता है, that is another result, ये result क्या define कर रहा है, ये result क्या define कर करता है, कि acceleration and displacement are directly proportional, acceleration and displacement are directly proportional, लेकिन minus sign क्या बता रहा है, opposite to each other, acceleration कितना ज्यादा होगा, जितना ज्यादा displacement पैदा करोगे, उतना ज्यादा जिस हमें acceleration होगा, लेकिन मुखालिफ, किस तरफ मुखालिफ, अगर displacement right side पे है, तो acceleration is always towards mean position, अगर displacement left side पे है, इसका मतलब ये निकला जिस तरहां से restoring force हमेशा किस तरफ थी mean की तरफ इसी तरहां simple harmonic motion करते जिसम का acceleration भी किस तरफ हुआ करता है mean position की तरफ ये इसका छोटा सा result है कि जब भी कोई जिसम क्या करते देखो vibrating motion करते देखो to and fro motion करते देखो back and forth motion करते देखो तो उस पे क्या है force औ उसे कहां रोकना चाहती है कहां stop करना चाहती है कहां ले कि आना चाहती है अपनी mean position इसी तरहां उसका acceleration भी acceleration is also a vector quantity वो हमेशा उसे मजबूर करेगा किस तरफ आने को किस तरफ आने को towards the mean position ये एक another result है simple harmonic motion के लिए तो यहां से हम करते हैं कि force और acceleration एक ही सिम्मत में हैं चाहे displacement right side ले जाओ displacement left side ले जो हमेशा force or acceleration एकी सिम्मत में होते हैं और वो सिम्मत defined है और वो सिम्मत confirm है और वो सिम्मत पता है वो क्या है towards the mean position दरवाजे को push करो pull करो उसने आना हमेशा अपनी mean position पे है जूले को push करो pull करो उसने आना हमेशा अपनी mean की तरफ है और mean की तरफ आक लेक यह इसका रिजल्ट है दो था डिरेक्ली वर्बोश्टनल एक्षबेश्याशन एंडिस्प्लेस्मेंट बट आपोजिट तो इस अदर आपोजिट टू इच अपोजिट रिश्वेश्मेंट राइट इसके चनल लेफ प्लेस्ट नाफ मीन की तरफ यह थे यहां से रिजल्ट अब आईए इस डाइग्राम को जरा तफसील में डिसकस करते हैं कि जब कोई बॉड़ी अपनी मीन पॉजीशन पे थी जब ये जिसम स्प्रिंग के साथ बंदा हुआ मीन पॉजीशन पे था तो फोर्स क्या थी? जीरो थी फोर्स क्या थी इस वकत? जीरो थी कोई रिस्टोरिंग फोर्स नहीं, कोई बदले की ताकत नहीं कोई ऐसा उसके अंदर एक्सरलेशन नहीं, कोई डिस्प्लेस्मेंट नहीं लेकिन जब मैंने इसे खैंचा, जब मैंने इस पे क्या पैदा किया? डिस्प्लेस्मेंट पैदा किया और कहा ले गिया इसे? करेंगे तो यह बाड़ी हमेशिक किस तरफ आएगी किसकी वजह से री स्टोरिंग फोर्स इसको अपने जहन में रखिए जासे दरौाजा बैंकों का या दरौाजा मार्किट्स का दरौाजा बैकरी का इसे पुश करते हैं तो वह खुद बाखुद बंद हो जाता है उस दरौ शर्पूल करता है अपनी वस्ती पोजिशन जहां उसने मांद उना है इसी तरह जब मैं यहां के रिलीज करूंगा तो भी स्टोरिंग फोसे से यहां लेके आएगी क्या यह यहां आने पे maximum and acceleration will be zero और जहां velocity जिन जगों पे velocity move करते हुए zero है वहां acceleration maximum समझा जाएगा so इसका मतलब यह है कि जब body यहां पे आएगी क्या होगा restoring forces से लेकिए आएगी क्या यहां यह रुकरवाएगा क्या यह जिसम यहां रुक जाएगा ओपे अपनी पहली ही state में पहली ही दफ़ा यहां रुक जाएगा नई इसका inertia इसकी motion को क्या करवाएगा continue करवाएगा क्योंके inertia क्या चाथा जिसमों से हम नाइत में पढ़ते हैं inertia एक ऐसी ताकत है जो motion करते है जिसम को motion करवाना चाहता है और rest में जिसम को करवाएगा इसे कहां ले के जाएगा बी पे ले के जाएगा इनर्शिया還是 से इससे extra काम करवादेगा बी पे चला चाएगा और जब बी पे जाेगा बी पे जाते हुए दुबारा से इसके अंदर क्या पैदा जबता होना शुरू हो जएगी क्योंकि अपनी मीन पुजीशन से हट रहा है और जब कर गोई जिसम अपनी मीन पुजीशन से हटता है बदले की हिताकद इसमें रिस्ट смож फोर्स रिस्टोरिंग फोर्स बढ़ना शुरू हो जाएगी जब वो व बी पे पह नहां ले आए अब restoring forces कहां लेकर जाएगी ओ की तरफ फिर निरुक पाएगा और यह सिलसला कुछ वक्त के लिए चलता रहेगा क्योंकि यह समके अंदर जब तक inertia रहेगा restoring force उस पर काबू पाने की कोशिच करती रहेगी और आइस्ता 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 क्या नतिज उसके बाद यह body अपनी वस्ती position वह पर उख जाएगी यह था simple harmonic motion का topic जिसकी हमने पहली मिसाल पढ़ी उसका नाम है motion of mass attached to a spring जब कोई जिसम किसके साथ बंदा हो spring के साथ initially हमने उसकी हालत देखी firstly जब force 0 थी displacement 0 था mean position पे था mass फिर हमने उसके ओपर force exert करके से यहां लेके अ अब जब इसे release करेंगे तो hooks ने कहा जब एक elastic body को अपनी जगा से हटा के छोड़ा जाता है mattress के ओपर बैठने के बाद उठा जाता है तो mattress का spring उसे अपनी belly हालत मिले आता है दरवाजे को खैंच के जब छोड़ा जाता है दिन में वो spring लगा हो तो वो spring उसे वापिस अपनी जाएगा इसे बजाए यहां रोकने के यहां ले जाला गया फिर restoring force वापिस लाएगे और आइसा आइसा इसा friction रगड की वज़ा से इसकी speed इसका momentum कम होती जाएगा और आइसा इससे अपनी बस्ती position पर जाएगा यह था mass motion of mass attached to a spring और last पे अगर हम से यह कहा जाए कि सारी motion के दुरान time period find करके देखिए time period उसके लावा जो हमने किया देख लीजिए हुक्स के carding formula after active portion minus x का proportionality को खतम करेंगे spring constant जो के define किया हुक्स नहीं यह relation आगया के is a spring constant के की कीमत किस पर depend कर दी है के निकालना हो तो के is equal to minus f हो रहाएगा यह short question भी आता है हुक्स का करून भी आता ह है so according to hooks when a force is applied क्या होगा force or displacement directly proportional है लेकिन के सिम्मत मुखालिफ है force अगर displacement left side तो force कहां लेकिया है कि उसे right side mean की तरफ अगर displacement right side तो left side तो restoring force मेंचा mean की तरफ यह था पिर उसके बाद newton के carding एक किसके बराबर है values put की तो हमारे पास यह result निकला our last पे अगर हमसे पूछा जाए इस motion के दुरान इस motion का time period कितनी देर बाद body एक vibration का time कितना है कितनी देर में body अपनी वस्ती position से आगे जाके दुबारा इस जगा पे आ जाएगी तो time period निकालने का formula first year में बकाइदा से हम करेंगे derivation भी लेकिन यहां हम direct formula use करेंगे t is equal to 2 pi m over यह क्या बताता है कि Mohs करेंगे दो चीजां यहां में आठेच तो spring का time period दो चीजों पर depend करता है यह तो constant है यह तो constant है mass जो attach किया गया है और k फिर से वो ही spring constant spring नरब है या hard है soft है या stiff है उस पे depend करता है length पे depend नहीं करता किसी और factor पे g पे depend नहीं करता किसी और factor पे depend नहीं करता motion of mass attached to spring का time period दो factors पे mass पे और spring constant पे इस relation से जाहर होता है ये रहा आज का हमारा पहला topic 10th class का उमीद करता हूँ कि आपको इसका lecture की समझ आई होगी अपने questions अपनी queries comments में जरूर लिखिए पूछिए मेरे इस video को like और share करना मत भूलिए और अगर आपने हमारा channel subscribe नहीं किया तो अभी हमारे channel पे जाईए और channel subscribe किये और bell icon को hit कीजिए थ Thank you.